हेलो दोस्तो, मेरा नाम जोती है और आप देख रहे हैं जोती एक्स्प्लेंड टरने लगी थी पर उसकी मा कहती है कि वूल्फ लोगों को सिर्फ इसलिए बुरे लगते हैं क्योंकि उन्हें फेरी टेल्स में विलन दिखाया जाता है जबके असल में वैसे नहीं होते नीका के पिता का वूल्फ को देखने की वज़ा से दिहान रोट से हटता है तो इस वज़ा से उन लोगों का बहुत बुरा एक्सिडेंट हो जाता है नेक्स सीन में नीका रोट पे बेहोश पड़ी नजर आती है जहां वूल्फ उसके पास आता है पर उसे कुछ किये बगार वहां से निकल जाता है इस एक्सिडेंट में नीका अपने पेरेंट्स को खो देती है और उसकी जिंदगी पूरी तरहां बदल जाती है वो अपनी मा की याद के दोर पे सिर्फ उनका बड़र फ्लाय वाला नेकलेस लिए एक नई शुरुआत के लिए और्फनेज की दरफ पड़ती है जहां पीछे हमें नीका की आवाज से पता चलता है कि बच्जे इस और्फनेज को ट्रेव कहती है यहां बहुत सारी बेट साइट स्टोरी सुनाई जाती है जिन में सबसे ज़ादा जिकर टीर स्मित यानि अश्कों के कारीगर का होता है क्यूंकि यहां रोना अलाव नहीं बच्चों को अपने आंसू और दर्द अपने अंदर छुपा के किसी लाश की तरह यहां रहना होता है अश्कों के कारीगर के आंसू निकलते ही मोती में बदल जाते हैं इसलिए लोग वापिस जिन्दा महसूस करने के लिए उसके पास जाते हैं जहां अश्कों का कारीगर अपनी मोती उन्हें देख कर वापिस रोने में मदद करता है फिर वो आंसु दुख, दर्द, गुसे या हुशी के हों वो बस निकल आते हैं नीका का कहना था कि उसने कभी नहीं सोचा था वो ऐसी किसी कहानी का हिसा बनेगी इसी के साथ वो ग्रेव की iad, Margaret और बागी बच्चों तक पहुँन जाती है जहां, Margaret उसे उसकी मा का नेकलस उतारने का कहती है क्यूंके यहाँ कोई परसनल चीज अलाउन नहीं थी वो अपने फेबरी बच्चे, Rigol से नेकलस उतारने का कहती है जो रीगल निका से चीन के वहां से ले जाता है निका की एडलाइन नामी लड़की से दोस्ती हो जाती है और ऐसे ही वक्त के साथ साथ वो भड़ी होके टीनेजर में बदल जाती है जहां फाइनली उसका सपना पूरा होता है और उसे एक कपल डोप कर लेता है निकार एडलाइं को बाई करती वहां से निकलती है तो बस यही सोच रही थी किसे इस ग्रेव में उसने इतना मुश्किल वक्त गुजारा इस उमीद के साथ कि कोई उसे जैसी वो है वैसे ही कबूल करता अपने परिवार का हिसा बना ले पर उसके हाथ सिर्फ मयूसी लगी लेकिन अब आहिर उसका सपना सच हो रहा है और वो इस जहन्म से निकल गे प्यार करने वाली परिवार का हिसा बनने लगी है इस से पहले वो वहां से निकलती उसके एडॉप्टिड पेरेंट्स एना और नॉर्मन को प्यानों की आवाज सुनाई देती है और वो दोनों वहीं रुख जाते हैं प्यानों रीगल बजा रहा था जो ग्रेव की शान है जिसे सब प्यार करते हैं और वो यहां का चमकता सितारा है लेकिन नीका को बिल्कुल पसंद नहीं अना और नॉर्मन को रीगल पसंद आ जाता है और वो ट्राइल पीरिड के लिए नीका और रीगल दोनों को अपने साथ ले जाने का फैसला करते हैं जहां रास्ते में नीका सोच रही थी कि उसका सबना पूरा तो हो रहा है पर अपने नए घर में अगर वो किसी को अपने साथ नहीं देखना चाती तो वो रीगल है उसके इतने नापसंद होने के बावजूद भी आज तक नीका उससे नफरत नहीं कर सकी नेक्सी में ये दोनों अपने नए घर पहुन जाते हैं जहां इन्हें पता चलता है कि एना और नॉर्मेन के बेटे की मोध हो गई और वो प्यानो बजाता था शायद इसलिए वो दोनों रीगल से इतना कनेक्ट कर पा रहे थे रीगल अपने रूम में जाता है तो उसका सरदर चुरू हो जाता है जिसके लिए वो कोई दवाई लेता है जिसके बाद एक बॉक्स निकाल के डॉर में रखता है तबी वहां निका आ जाती है क्योंके वो नहीं चाहती थी कि उसकी अडॉप्शन में कोई भी मसला हो इसलिए वो रीगल को फॉर्ण करने आई थी जिस पर रीगल उसे कहता है कि अगर वो उसे दूर रहेगी तो कोई ऐसा मसला नहीं होगा जिसके बाद तरवाजा उसके मुँपे बंद कर देता है राट डिनर पे नॉर्ण में इन दोनों से और्फनेज में इनके रिष्टे का पूछता है जिस पर नीका कहती है कि ये दोनों बहन भाई की तेरा साथ बड़े हुए है जो सुनके रीगल उसकी टांग पे हाथ रखते हुए टॉंटिंग वे में उसकी बात रिपीट करता है जिस पर नीका अनकांफर्टेबल हुई उटके वाश्रूम चली जाती है जहां वो सूचती है कि वो अब भी रीगल की च्छोन को मेहसूस कर पा रही है जैसे वो उसी का हिस्सा हो रीगल की जेरीली कशिश ने नीका के अंदर घर कर लिया है जिसकी वज़ा वो खुद भी समझ नहीं पा रही तब ही पीछे से रीगल वहां आ जाता है जिस पर नीका गुसा होने लगती है रीगल उसे कहता है कि उसका तिखावा ज्यादा दिन तक नहीं चलेगा जिस दिन एना और नॉर्मन को पता चल गया कि सब उतना परफेक्ट नहीं जितना वो तिखा रही है और असल में तो वह रीगल से नफरत करती है तो सब खराब हो जाएगा पर नीका का कहना था कि उन्हें एक दिन रीगल का सचपता चल जाएगा कि वो आश्कों का कारीगर है जो पोल कि वो अपने रूम में आकर सोने के लिए लेट जाती है पर ग्रेफ के ड्रोने सबने उसे सोने नहीं देते जहां सब बच्चों को इश्कों के कारीगर से ड़रा के रखा गया था उन्हें रोने की इजाज़त नहीं थी और ये बताया गया था कि अगर उनकी आंक से एक आंसू भी गिरा तो वो उन्हें उठाके ले जाएगा तभी एक बच्चा की उन्हें पताता है कि रीगल की तवियत फिर बिगर गई है जब ये सब वहाँ जाके देखते हैं तो मार्गरेट उसे बड़े प्यार से दवाई दे रही थी जिसके बाद नीका देखती है कि किसी ने उसे अंधेरी कालकोटरी में बंद कर दिया है जिस पर उसकी आंख खुल जाती है अगले दिन दोनों स्कूल पहुंचते हैं जहां नीका रीगल को उससे दूर रहने का कहती आगे बढ़ती है पर गाड़ी से टकराने लगती है जिस पर रीगल उसे बचाता है है दोनों आगे बढ़ते हैं तो हर लड़की की नज़र सिर्फ रीगल थी पर वो उन सब को इग्नोर करता वहां से निकल जाता है नीका को पहले ही दिन एक अच्छी दोस्त बिली मिल जाती है क्लास में जाने से पहले रीगल लियो नामी होट लड़की की बात सुनता है जो पने दोस्त को बोल रहा था कि अगले हफते तक नीका उसके बेट पे होगी जिस वज़ा से वो लियो से लड़ने लगता है जिने आकर टीचर रोकते हैं रीगल का पहला दिन होने की वज़ा से टीचर उसे वार्निंग देता छोड़ देता है घर आने पर रीगल अपने कमरे से निकलता ही नहीं जिस पर परिशान एना नीका से जाकर पूछती है पर नीका बात कवर कर लेती है जिसके बात वो रीगल के पात जाके उसे यहां आने की वज़ा पूछती है क्योंकि उस जैसे बच्चे को तो सब ही पसंद कर लेते थे हर बार उसे कोई ना कोई अडॉप्शन के लिए स्लेक्ट करता था पर रीगल हुद ही उनके साथ जाने से मना कर देता था रीगल कोई जवाब नहीं देता तो नीका उसे दवाई लगाने उसके करीब आती है पर रीगल उसे करीब आने से मना करता है जब नीका उसकी बात नहीं सुनती तो रीगल कहता है कि अगर वो ऐसे ही उसके खरीब रही तो अगली बार वो खुद को कंट्रोल नहीं कर पाएगा उसके वहाँ से जाने के बाद निका सोचती है कि उसे फैरेटेल्स पर यकीन था और वो चाहती थी कि वो भी किसी फैरेटेल का हिस्सा बने अब वो हिस्सा बन तो गई पर गलत स्टोरी को अगली सुबा एना निका को रीगल के कपड़े रूम में रखने भेचती है जहां उसे रीगल नहीं मिलता तो वो ट्रॉर खोल के चेक करने लगती है पर रीगल वहाँ आ जाता है नीका उसके आगे दोस्ती का हाथ बढ़ाती है पर रीगल उसके दोगले पुने पर हसने लगता है क्योंकि नीका उसे आंसों बुनने वाला राक्षिस या एक भीडिया समझती है रीगल कहता है कि फेरी डिल्स के एंड पर एवर राफ्टर इसलिए लिखा जाता है ताकि हमें याद दिलाया जा सके कि कुछ चीजें कभी नहीं बदलती पर नीका के हिसाब से ये सब बदल गया था क्यूंकि अब वो दोनों ग्रेव में नहीं थे पर रीगल ऐसा नहीं समझता और उसे कहता है कि इस सब को हैपी एंडिक समझ के वो ना भटके क्यूंकि बेडिये या विलन के बगयर कोई फेरिटल नहीं होती नेक सीन में लियो नीका को अखिला देख उससे फ्लर्ट करने लग जाता है पर रीगल उसे वांट करने के लिए वहीं पास में आकर खड़ा उसे खूरने लगता है तबी बिली वहां आके नीका को अपने साथ ले जाती है स्कूल के बाद एना और नॉर्मेन इन दोनों को शॉपिंग के लिए ले जाते हैं जहां नीका को एक उपसूर्ट ड्रेस में देखकर रीगल देखता रह जाता है जब उसकी नजरों से इरेटेट हुए चेंज करने जाती है तो रीगल पीछे आके बहुत सेटक्टिव वे में नीका की सिप खोलता है पर मुरने पर नीका को वहां को ही नहीं मिलता एना वहां आके नीका को ड्रेस के उपर बेल्ट ट्राइ करवाती है पर बेल्ट की वज़ा से नीका की तबियत बिगर जाती है क्योंकि उसे ग्रेफ की वो बुरी यादें याद आने लगती है जब मार्डेट उसे अंधेरी कालकोट्री में बान दिया करती थी उसे वहां मजूद सब बच्चों की हुआईशात और डर का पता था इसलिए वो उनकी हुआईशात को कुचल थी बस उनकी अंदर डर डालती रहती थी नीका को उसका लगोट्री में लगता था कि उसका दम निकल जाएगा पर तब ही उस अंधेरे में कोई आकर उसका हाथ पकड़ लेता था जिससे मिली होप से नीका आज तक जिन्दा थी प्रेजन में नीका को खोश आता है तो वो सोचती है कि वो चा के भी एना को अपने साथ हुए जुल्मों का नहीं बता सकी पर अब उसे डरने की जरूरत नहीं क्योंकि वो अब अज़ात और खोश है जब वो एना के पास जाती है तो उसे पदा चलता है कि आज रोज डे है इसलिए बच्चे अलग अलग कलर के रोज दे के अपने प्यार का इज़ार करते हैं जब वो स्कूल पहुँचती है तो बिली की दोस्त मिकी के लोकर से एक रोज निकलता है जो से हर साल एक साइकोलोजी का स्टूडिन देता है पर मिकी उसे खास नहीं डाती फिर बिली के लोकर से भी एक वाइट रोज निकलता है जो उसका सीक्रेट लवर हर साल वहां रखता है पर बिली नहीं जानती वो कौन है वहीं जब निका अपना लोकर खोलती है तो अंदर फ्लैक रोस था वो बहुत ही खुबसूरत और रेर है रोस देखनी का समझ आती है कि ये किस का काम है इसलिए वो गुस्से में फॉरण रीगल के पास घर पहुँचती है जो उसे तंस करते हुए कहता है कि वो भेड़िये की गुफा में आकर बचने की उमीद कर रही है निका उसे पूछती है क्या ये फूल उसने रखा और रीगल जवाब देने के बज़ाए उसे बैट पर लिटाता उसके उपर आके किस करने लगता है कि निका को एना की अवाज आ जाती है नीचे जाने पर उसे पता चलता है कि वहाँ लियो आया है जो उसे डेट पर ले जाना चाहता है और निका मान जाती है जिनने जाते उपर विंडो से रीगल देख रहा था वहाँ पहुंच के लियो निका का दिल जीतने का कोई मौका नहीं छोड़ता पर मौसम खराब होने की वज़ा से निका घर वापस जाने का कहती है तो दोनों लियो की जैकिट से खुद को कवर करते तेज बारिश में घर पहुंचते हैं लियो जाने से पहले निका को किस करने लगता है पर निका उसे रोपती वहाँ से फेश देती है अंदर आके वो रीगल को पियानो बजाती देख सोचती है कि वो चाह के भी उसके ऊपर से नजर नहीं हटा पाती और सोचती है कि शायद रीगल के अंदर अच्छाई भी है क्योंकि उसे दिल से महसूस होता है कि वो बुरा इंसान नहीं है रीगल की तब्यत हराप होता देख नीका उसके करीब जाती है पर रीगल उससे बत्तमीजी करते दूर होने का कहता है नीका समझ नहीं पा रही थी कि आखिर रीगल हमेशा उसे खुद से दूर रहने का क्यूं कहता है पर रीगल उसे अवोइट करता वहां से निकल जाता है रात को नीका डिनर करती सोच रही थी कि रीगल अश्कों का कारिगर हो या ना हो पर नीका की धड़कनों पे जैसा असर उसने किया है और कोई नहीं कर सकता तब ही उसे लियो की विडियो आती है जिसमें वो जखमी हालत में था और वज़ा रीगल था नीका गुस्से में रीगल के पास पहुंचती है जो खुद सखमी बारिश में भीका हुआ घर आया था नीका उसे ऐसा करने की वज़ा पुछती है पर रीगल उसे दूर रहने का कहता है जिस पर नीका अब कुस्ते में आ जाती है और रीगल कहता है कि उसकी आंसों की वज़ा तो नीका है जो कहके वो बेहोश हो जाता है नीका उसे उठा कर बहुत मुश्किल से रूम में ले जाती है और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि मोसन की हराबी की वज़ा से एना और नॉर्मन कहीं रास्ते में ही भंसे हुए थे नीका रूम में जाके रीगल के गीले कपड़े उतारती है तभी उस एना की कौल आने लगती है जो उसकी परिशान आवास सुन के वज़ा पूछती है तो नीका रीगल की हराब तबियत का पता देती है पर उन्हें परिशान होने से मना करती जाकर रीगल को दवाई देती ह जिसके बाद उसके शेरीर को प्यार से चूने लगती है तब ही रीगल खोश में आके उसे उसे दूर जाने से रोपने लगता है और उसे किस कर लेता है जिसके बाद दोनों रूमैंस करने लगते हैं तब ही फ्लेश बैक से हमें पता चलता है कि रीगल भी मार्गरेट से नफ तो उसे बचाने के लिए रीगल ने जान के अपना हाथ काट लिया ताकि मार्गरेट का सारा दिहान अपनी तरफ कर सके अडरली ने रीगल का नीका के लिए प्यार भांप लिया था पर रीगल ने उसे नीका को कुछ भी बताने से मना किया था क्यूंकि उसे डर था कि नीका उस जैसे लाक्षस को accept नहीं करेगी और बस वो ही करता रहा जिससे नीका को उससे नफरत हो पर नीका चा के भी ऐसा नहीं कर सकी प्रेजन में सुबा एना और नॉर्मन की गाड़ी की आवाज सुनके नीका अपने रूम में जाने लगती है पर रीगल उसे रोकते हुए वाप विस्किस करने लगता है जिस पर नीका भी अपने उपर कंट्रोल नहीं कर पाती पर एना की आवाज आते ही उत को काबू करती खड़ी हो जाती है वो दोनों वहां पहुंच के नीका को रूम में भेच देते हैं जहां उसे लियो की कॉल आती है पर नीका कॉल नहीं उठाती जिसके बाद वो और रीगल वापिस ट्रेंजर्स की तरह एक्ट करने लगते हैं और नीका लियो को भी अवोइड करती है लेकिन इस मुश्किल वक्त में उसका सहारा मिकी और बिली थे स्कूल के बाद बिली और नीका मिकी के घर पहुंचते हैं जहां नीका को पता चलता है कि मिकी एक बिली नियर है पर इस बात को राज रखती है पढ़ते हुए बिली की आँख लग जाती है तभी नीका वाश्रूम जाती है तो मिकी बिली के करीब जाती उसे किस करती है जो नीका देख लेती है यहां मिकी रिवेल करती है कि वो एक लेजबियन है और बिली को ब request करती है कि वो पिली को कुछ ना बताए next scene में निका मार्केट जाती है जहां लियो आके उसे avoid करने की वज़ा पूचता है जिस पर निका उसे साफ साफ बोल देती है कि उसके दिल में लियो के लिए कोई feelings नहीं जो लियो से परदाश नहीं होता तो वो निका को push करता है और उसके हाथ से shop पर किर जाता है जिसमें रिगल का birthday gift था जो shop में आखरी piece था इसलिए निका को बहुत बुरा लगता है लियो उससे रिगल की इतनी परवा करने की वज़ा पूचता है तो निका कहती है कि शायद वो दोनों एक जैसे दर्ट से गुजरे हैं इसलिए एक दुसरे को समझ सकते हैं निका जब घर पहुँचती है तो एना और नॉर्मेन ने रिगल के लिए एक छोटा सा बर्डिल लंच रखा था जहां उसने एडलीन को भी invite किया था जिसको देख निका बहुत हुश हो जाती है पर एना और नॉर्मेन के मरे हुए बेटे की girlfriend को ये बात पसंद नहीं आती वो hurt थी कि वो सब उसे भुला के आगे भर रही है जबके वो अभी भी उसकी यादों में पागल हो रही है इसलिए गुसा करती वहां से निकल जाती है एडलीन निका को कहती है कि उसे ये सारा family drama avoid करते हुए सिर्फ अपने adoption पे focus करना चाहिए ताकि उसे वो मिल सके जो हमेशा से चाहती थी पर निका डरी हुई थी कि एना और नॉर्मेन को उसकी ग्रीव के जिंदगी का कुछ नहीं पता जिसकी वज़ा से उसे आज भी सत्मा है एडलीन उसे कहती है कि पीटर भी इस सब की वज़ा से adoption के बाद भी disturb है और वो सब चाहते हैं कि वो मिल के मारगरेट के हिलाफ केस करें जिसमें उने मीका का साथ चाहिए क्योंकि सबसे ज़ादा टॉर्चर तो उसी ने बरदाश्ट किया है पर निका उसे वापिस फेस करने के लिए तैयार नहीं थी इसलिए मना कर देती है महां से जाते हुए एडलीन रीगल से मिलती है और इसे कहती है कि वो निका को अपनी फिलिंच बता दे और ये मीक के काल्छोटरी में निका का हाथ थामने वाला वो था एडलीन नहीं और रीगल अभी भी इस के लिए तैयार नहीं था रात नीका को रीकल के प्यानों बजाने के आवाज आती है तो वो उसके पास चली जाती है जहां वो उसे बर्दे के गिफ्ट के तोर पे कुछ भी मांगने का कहती है तो रीकल उसे वही उसके करीब बैठे रहने का कहते हुए नीका की बदन को प्यार से छूता उसके लिपस लगे केक को लेक करने लगता है तबी डॉर्बिल की अवास उनकी नीका उसे वहीं वेट करने का कहती बाहर चाती है जहां लियो था जो नीका से अपने प्यार का इजहार करते हुए उसे रिलेशन के लिए बैक करने लगता है पर नीका के मना करने पर वो उसे याद करवाता ह कि जिस रीगल के लिए वो से ठुकरा रही है, वो जल्द उसका भाई बनने वाला है, तो फिर वो उससे ऐसा रिष्टा कैसे रख सकती है, जिसका नीका के पास कोई जवाब नहीं था, इसलिए वो बस लियो को वहाँ से जाने का पूल देती है, जब नीका रीगल के पास महु जिस पर वो दोनों इंटिमेट होने लगते हैं, नीका रीगल से कहती है कि उसे सिर्फ उसका साथ चाहिए, जो सुनके रीगल रुकते हुए वहाँ से जाने का कहता है, उसका कहना था कि ग्रेव में टूट टूटके उन दोनों में ऐसी दरारे पड़ चुकी हैं, जिनने बगरी नहीं करती, और कहती है कि वो मिलके उन टुकरों को चोड़ते हुए पहतीरी की दरफ जा सकते हैं, नीका को अब कोई नॉर्मल लाइफ नहीं चाहिए थी, उसे बस वो जिन्दगी चाहिए जिसमें रीगल उसके साथ हो, रीगल उसे अभी भी समझाने की कोशिश कर और उन्होंने साथ गुजारा, उसकी वज़ा से वो दोनों एक दूसरे को वैसे समझ सकते थे, जैसे शायद दुन्या में कोई ना समझ पाए, अगले दिन नीका अपनी दोस्त की तरफ जाती है, जहां से उसना स्कूल पार्टी में जाना था, पीचे से रीगल एना से पार्टी में लियो नीका को सब बुलाके एक नई शुरुआत करने का कहता है, जिस पर तोनों डांस करने लगते हैं, नीका की शोर की वज़ा से तवियत हराब होती देख, लियो उसे क्लासरूम में ले जाता है, पर वहां उससे जबर्दस्ती करने की कोशिश करने लगता ह सीन्स रीगल पे शिफ्ट होते हैं, जो अपना समान लिये कहीं जा रहा था पर फिर वापिस मुरता स्कूल आ जाता है, जहां नीका को ना पाके उसे ढूनने रूम में जाता है, और लियो को रोकता मारते हुए वहां से निकाल देता है, जिसके बाद फाइनली दोनों एक उसे से अपना प्यार कनफेस करते हुए इंटिमेट होने लगते हैं, नेक सीन में दोनों हाथ पकड़े आगे का सोचते हुए ब्रेज पे जा रहे थे कि पीछे से लियो गाड़ी में आ जाता है, जो उन्हें कहता है कि वो दोनों भाई बेंट बनने वाले थे, पर उन्हों आज आता है कि काल खोटरी में उसका हाथ पकड़ने वाला रीगल था, एना उसे बताती है कि रीगल कॉमा में है और वापस मार्गरेट कस्टडी में भी, क्योंकि उसने अटॉप्शन से मना कर दिया था, मार्गरेट नीका को रीगल के पास जाने की अजाज़त नहीं देत जिस पर आखिर नीका इस सब को हतम करने के लिए मार्गरेट पे केस कर देती है, कोर्ट में पीटर डर के मारे अपना बयान वापस ले लेता है और इस वज़ा से मार्गरेट की लोयर नीका को बहुत टाफ टाइम देती है, लेकिन अब उसके साथ प्यार करने वाले लोग इसलिए वो हिम्मत करते हुए कोर्ट में सारा सच बता देती है, जिसके बाद वो फॉरन रीगल के पास जाती है, जो होश में आ जाता है और यहां इन दोनों के प्यार की जीट हो जाती है, लास सीन्स में हमें इन दोनों को एक डॉप्टेट बच्ची के साथ हैपी जिंद करें ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड हो तो सबसे पहले आप देख सके धन्यवाद